सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस ले लीजिए। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके शरीर में स्ट्रेंथ के साथ साथ फ्लेक्सिबिलिटी भी डेवलप हो जाए, यानी ताकत और लचीलापन दोनों एक साथ, आपका शरीर बड़ा ही फुर्तीला हो जाए, साथ ही आपकी बॉडी बहुत अच्छी तरीके से टोन्ड हो जाए, एक खूबसूरत शेप मिले बॉडी को, तो आज की वीडियो डेफिनेटली आपके लिए ही है। तो आज की वीडियो में जो मैं आपको अभ्यास बता रही हूँ उसको कई सारे नामों से जानते हैं, जैसे Hindu pushup, Indian pushup, desi pushup, या कि फिर आपके दंड मारना, बहुत से नामों से जानते हैं। इस वाले पुशअप और नॉर्मल पुशअप में डिफरेंस ये है कि हिंदू पुशअप या देसी पुशअप जो होते हैं हमारे, इनमें स्ट्रेंथ और फ्लेक्सिबिलिटी दोनों एक साथ डेवलप होते हैं, जबकि नॉर्मल पुशअप में आपकी बॉडी में सिर्फ स्ट्रेंथ डेवलप होता है। और इसको हमारे जो देसी पहलवान हैं, इंडियन रेसलर्स हैं, वो आज भी अखाड़े में इसका अभ्यास खूब ज़ोरों शोरों से करते हैं। तो क्यों ना हम सभी इस अभ्यास को सीखें। और देखिए, आज की वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये अभ्यास करना नहीं बताऊंगी, बल्कि आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आपकी ब्रीदिंग होनी चाहिए। साथ ही आपको बताऊंगी कि कुछ जो गलतियां मैंने नोटिस की है जब मैं ऑनलाइन योगा क्लासेस करती हूँ, तो कुछ गलतियां जो मैंने नोटिस की है वो भी बताऊंगी कि आप वो गलतियां ना करें। साथ ही मैं ये भी बताऊंगी कि बहुत से लोगों को घुटने में दर्द होगी या बहुत मोटापा होगा या थोड़े बुजुर्ग हो गए होंगे, अभी थोड़ी सी स्ट्रेंथ डेवलप करना चाहते हैं, तो इसको मॉडिफिकेशन किस तरीके से, थोड़ा सा मॉडिफाई करके, थोड़ा सा वेरिएशन ऐड करके किस तरीके से आसानी से इसका अभ्यास किया जा सकता है। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बड़ी ही ज़्यादा सहायक है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल में नए आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। मेरा जो प्रयास है आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करके इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ खूब शेयर कीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो आज की वीडियो में जो हम ये पुशअप कर रहे हैं इसके कई सारे बेनिफिट हैं। जैसा कि पहला सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आपकी बॉडी में गजब की ये ताकत डेवलप करेगा, आपके बाजुओं की स्ट्रेंथ, शोल्डर की स्ट्रेंथ डेवलप होगी, साथ ही लचीलापन आएगा आपकी पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड में, आपकी चेस्ट जो है बहुत अच्छी तरीके से ओपन होगी, गर्दन में बहुत अच्छी लचक आएगी, साथ ही आपकी एंकल्स की, पैरों की भी flexibility, hip joints, lower back की फ्लेक्सिबिलिटी भी बहुत अच्छी तरीके से डेवलप होगी। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आपको ये अभ्यास बताने के लिए, लेकिन हाँ, ये ध्यान रखिएगा, सावधानियाँ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको कमज़ोरी लग रही है, थकान लग रही है, ऑलरेडी तबीयत ख़राब है, सर्दी जुकाम या फीवर है ऑलरेडी, या किसी तरीके का भी रिसेंट सर्जरी हुआ है, तो इस अभ्यास को आप अवॉइड करें। पहले इन चीज़ों से रिकवर हो जाएं, फिर उसके बाद अभ्यास करें।
आइए आपको बताती हूँ किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप ये अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहले आपको आना है टेबल टॉप पोजीशन में। ऐसे जब आप टेबल टॉप पोजीशन पे आए तो ध्यान रखें कि करेक्ट मेजरमेंट होना is really important. तो दोनों एड़ियों के बीच में, हील्स के बीच में आपके घुटने जितना फासला रखना है और दोनों घुटनों के बीच में अपनी कमर जितना फासला रखना है, ऐसे। और ऐसे सामने देखना है, दोनों कलाई के बीच में कंधे जितना फासला, आपकी कलाई, आपका कुहनी और आपका कंधा, ये तीनों एक लाइन में हो और ऐसे सामने देखें। और फिर उसके बाद धीरे से अपने दोनों पैर के बड़े अंगूठे को ऐसे मैट पर टक करें और मैट पर टक करने के बाद फिर धीरे से अपने घुटनों को ऐसे सीधा कर दें, ऐसे अधोमुख श्वानासन या डाउनवर्ड फेसिंग डॉग, और ऐसे अपनी एड़ी की तरफ देखें। तो ये हो गया पहला पोस्चर। फिर उसके बाद डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से धीरे से अपनी एड़ी को ऐसे उठा लें और एड़ी को उठा के अब देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जैसे ही आपने अपनी एल्बो को धीरे से ऐसे बेंड किया, चेस्ट जो है ऐसे नीचे की तरफ गया और धीरे से ऐसे ऊपर की तरफ देखेंगे, छत की तरफ देखेंगे, ऊर्ध्वमुख श्वानासन। लेकिन ध्यान दीजिएगा, पैर के बड़े अंगूठे को ऐसे बाहर की तरफ मत टक कीजिएगा, पैर के बड़े अंगूठे जैसे थे पहले वाली पोजीशन में उसको वैसे ही रखिएगा और ऊपर की तरफ ऐसे देख के फिर से उसके बाद धीरे से अपनी हिप को उठाइए और ऐसे एड़ी की तरफ देखिए। तो डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से दो पोस्चर, डाउनवर्ड फेसिंग डॉग और अपवर्ड फेसिंग डॉग को बहुत अच्छी तरीके से सिंक्रोनाइज करके यह अभ्यास किया जा रहा है। लेकिन ध्यान रखिएगा, दोनों पैरों के बीच में फासला रखिएगा, ये नहीं कि ऐसे जोड़ के अभ्यास कीजिएगा, दोनों पैरों के बीच में फासला रखिएगा। और फिर धीरे से अपनी एल्बो को बेंड करके जैसे चेस्ट को एकदम से स्लाइटली ऐसे नीचे की तरफ जाना है, सामने अपनी एड़ी की तरफ देखिए और एल्बो को बेंड करते हुए ऐसे नीचे की तरफ जाते हुए फिर ऐसे छत की तरफ देखिए, गर्दन, कंधा, पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड कैसे पूरी की पूरी ऑपोजिट साइड ऐसे आर्च हो गई है। और फिर उसके बाद ऐसे दो बार और ये अभ्यास देखिए, सांस लीजिए, एड़ी की तरफ देखिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस ले लिया, सांस छोड़िए और सांस लीजिए। तो इसका अभ्यास आप कंसिस्टेंट लगभग 5 बार या 10 बार इसका अभ्यास करें और 3-3 सेट कर लें। देखिए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस ले, सांस छोड़ें, सांस ले, सांस छोड़ें, सांस ले, सांस छोड़ें। ऐसे ऐसे घुटने को बेंड करके अपनी एड़ी के ऊपर बैठें और दोनों घुटनों के बीच में ऐसे फासला करें और दोनों पाम्स को ऐसे स्लाइड करें और ऐसे हेड को ड्रॉप कर दें, रेस्ट करें।
दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरे द्वारा कंडक्ट की जाने वाली ऑनलाइन जूम योगा क्लासेस में। इन जूम योगा क्लासेस के बारे में आपको जो भी जानकारी चाहिए, आप यहाँ पर जो ये वेबसाइट दी गई है इस पर आप विजिट कर लें। अगर आप वेबसाइट विजिट नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जो ये WhatsApp number दिया है इस WhatsApp number पर भी एक WhatsApp कर दें तो आपको मेरी टीम के द्वारा सारी की सारी जानकारी भेज दी जाएगी। आज इन ऑनलाइन योगा क्लासेस के माध्यम से मैं ना सिर्फ देश बल्कि दुनिया के बहुत से स्टूडेंट्स के साथ जुड़ी हुई हूँ। उनको अपनी निगरानी में रख के उनकी हेल्थ कंडीशन के हिसाब से योगाभ्यास करवाती हूँ। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस के साथ जुड़ के स्टूडेंट्स को बहुत सारे बेनिफिट होते हैं उनकी हेल्थ कंडीशन में। जो भी lifestyle disorder diseases, diabetes, thyroid, PCOD, PCOS, high blood pressure, hypertension, obesity की समस्या और भी जो बहुत सारी समस्याएं हैं उनमें बड़ा लाभ मिलता है। लेकिन हाँ, अगर आप इन ऑनलाइन योगा क्लासेस में नहीं जुड़ सकते हैं, सुबह 7 से 8 का टाइम होता है, तो आप मेरे द्वारा जो एक कोर्स डेवलप किया गया है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और इस कोर्स को आप अपने कंफर्ट के हिसाब से, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं, किसी भी वक्त इसको एक बार पेमेंट करने से आप एक्सेस कर लेते हैं। और सबसे अच्छी बात है, आप एक बार पेमेंट करते हैं तो आपको पूरे साल की वैलिडिटी दे दी जाती है, यानी आप पूरे साल में इसको कभी भी कितनी बार भी इन वीडियोस का एक्सेस करें, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। बहुत आसानी से योगासन, प्राणायाम, मेडिटेशन का अभ्यास step by step 100% beginner friendly है। बिगनर्स को ध्यान में रखकर मैंने ये कोर्स को डेवलप किया है। तो ये सारी की सारी जानकारी आप मेरी वेबसाइट पे विजिट करके पा सकते हैं, या कि फिर एक छोटा सा WhatsApp कर दें तो आपको वहाँ से भी सारी की सारी जानकारी मिल जाएगी। अब देखिए, ये अभ्यास करने के बाद गलती क्या करते हैं नॉर्मली लोग, इसको देखिए कि ऐसे घुटना सीधा किया और डायरेक्टली इस तरीके से नीचे जाते हैं ना, तो वो इसी तरीके से क्या करेंगे, ऐसे डाउनवर्ड फेसिंग डॉग में आएंगे, फिर उसके बाद हाई प्लैंक पोजीशन पे आएंगे, फिर नीचे जाएंगे, फिर ऊपर, फिर downward facing dog, high plank position, down, फिर अप। तो इसमें ये मत कीजिए, इसमें डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से हाई प्लैंक पोजीशन पे ऐसे मत जाइए, इसमें डायरेक्टली डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से आप जैसे डायरेक्टली चेस्ट को ऐसे, एल्बो को ऐसे बेंड करके डायरेक्टली ऐसे नीचे जाइए ऐसे। तो इसका इफेक्ट ध्यान रखिएगा कि कंधे पर, बाजुओं पर बहुत अच्छा आएगा। अगर आपको ऑलरेडी कोई इंजरी हुई है तो ये अभ्यास ना करें। अब देखिए, अब मैं आपको बताती हूँ कि बहुत से लोग ऐसे होंगे ना जिनके अंदर इतनी स्ट्रेंथ नहीं होगी, लेकिन वो चाहते हैं कि अपने बॉडी में ताकत और फ्लेक्सिबिलिटी आ जाए, तो किस तरीके से करेंगे। देखिए।
पहले अपना घुटना ऐसे ड्रॉप कर दीजिए मैट पर। घुटना ड्रॉप करने के बाद यहीं से अब आसान हो जाएगा। अब एल्बो को बेंड करके डायरेक्टली ऐसे जाएं, ठीक है। ऐसे हाई प्लैंक पोजीशन से ऐसे ना जाएं, अष्टांग नमस्कार की तरफ नहीं, तो ऐसे घुटने को बेंड करके धीरे से एल्बो को बेंड करके ये यहाँ से डायरेक्टली आ गए ऐसे। फिर उसके बाद डाउनवर्ड फेसिंग डॉग, फिर उसके बाद टेबल टॉप पोजीशन, एल्बो को बेंड किया, धीरे से एल्बो को बेंड करके ऐसे डायरेक्टली जाएं ऐसे, ये आ गए। तो जब आप इसका अभ्यास कर रहे हैं, फिर से देखिए डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से ऐसे, डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से टेबल टॉप पोजीशन, और टेबल टॉप पोजीशन से एल्बो बेंड करके धीरे से सांस लेते हुए, और फिर डाउनवर्ड फेसिंग डॉग, फिर उसके बाद डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से टेबल टॉप धीरे से। तो ये हमने बीच में टेबल टॉप की पोजीशन इसलिए डाल दी है ताकि आसानी से ट्रांजिशन आपका हो सके। धीरे धीरे सांस लें, सांस छोड़ें, फिर उसके बाद सांस ले लें, फिर उसके बाद downward facing dog, table top, upward facing dog, table top, downward facing dog, table top, upward facing dog, table top और डाउनवर्ड फेसिंग डॉग। एक बार और, table top, upward facing dog, छत की तरफ देखें, टेबल टॉप और डाउनवर्ड फेसिंग डॉग। फिर उसके बाद आराम से अपने घुटनों को मैट पर ड्रॉप कर दें। जिनको घुटने में दर्द की समस्या वो इस तरीके से ना बैठे, वो डायरेक्टली शवासन में लेट जाएं और आराम करें, हेड डाउन। तो ये अभ्यास करने के बाद आराम से शवासन में लेट जाएं। देखा आपने कितनी आसानी से मैंने इतनी चैलेंजिंग प्रैक्टिसेस आपको बता दी कि किस तरीके से हिंदू पुशअप करेंगे, किस तरीके से करेक्शन होगा, मिस्टेक नहीं करना है, और किस तरीके से बिगनर्स या जो सीनियर सिटीजन्स हैं वो भी इसका अभ्यास आसानी से कर लें। तो I hope आपके लिए ये वीडियो बड़ी सहायक रही होगी। इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरा प्रयास पसंद आ ही गया होगा आपको, तो आप वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूट हिस्सा ज़रूर बन जाइएगा। एक बात और, अगर आप चाहते हैं कि आपके बताए हुए किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो आप क्या कीजिएगा कि नीचे कमेंट कर दीजिएगा आप जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, तो मैं कोशिश करूंगी, मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि आपके सजेस्ट किए हुए टॉपिक पर मैं अगली वीडियोस बनाऊं।
आप सभी अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत ख्याल रखिएगा, अपने परिवार का ध्यान रखिएगा और अभ्यास की निरंतरता बना के रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलूंगी। नमस्ते।